तो मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है और आज मैं वीडियो सिर्फ विंडो के उपर बना रही हूँ तो ये विंडो मेरी किचिन की है और इसली बना रही हूँ क्योंकि ना मुझे इसमें एक चीज बहुत ही पसंद आई है आप देखी रहे होंगे ये स्लाइडर वाली व इन जान आ है कि दिखए दोस्तो जब्साइटमें स्लाइडर को दल्स में मुझे पसंद आए और इसमें भी लिए विellt हो इसमें में इस लिए लगा डिए नहीं मुझे बहुत इंट्ची लगी और इसनोन वेंगे हैं जाहती है है आप अगर इस टाइब की विंडो बने बाते हैं आपके घर पे तो आप लोग के लिए भी बहुत काम आ सकती है इसलिए यह वाला वीडियो में डाल रही हूं और हम रेंट से रहते हैं मेरा न्यू घर है पर यहां नहीं है मेरे राद्बन जहां जो करते हैं मैं उनके साथ रह आप लोग के काम आ सके यह वाला वीडियो तो प्लीज बहुत ही अच्छा है अपने घर में जरूर ट्राइब करें और नहों जैसे कोई बनवारा हो तो प्लीज इसी टाइब के विंडो बनवाए बहुत ही फायदा रहता है यह विंडो से एक तो मच्छरों से भी और उपर स्लाइडर तो बहुत ही इंकचब लगते हैं विंडो के लिए तो यह विंडो बहुत ही अच्छी लगी मुझे तो अगर आप सभी को यह वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए और मैं आपको अपने हॉल की विंडो देखाती है चलिए तो हम आचोके हैं मेरे हॉल वाली विंडो देखने के लिए जो की इसमें मेट लगी जरूर है जैसे मेट दिख रही है आपको दिखाती हूं यह इसमें चाली लगी जरूर है पर यह फिक्स चाली है तो मैं आपको बहार से दिखाती हूं इसका यह देखिए पूरे म लगाए आपको भी मैंने किचिन की वन साइट स्लाइडर दिखाई थी और यह पूरे में मेटी लगी है मतलब ईने जाली लगी है तो आपको अंधर से और दिखाती हो देखें दोस्तों हम अंदर आ चुके हैं और यह मेटी बाहर से ग्रिल फिर जाली उसके बाद स्लाइडर ये देखिए ये कांच वाली स्लाइडर है और किशेंग में एक्सट्रा दिया है वह है एक मेटे वाली स्लाइडर तो ये देखिए ये पूरी विंडो है हौल की है और जो की बहुत ही अच्छी है वो जो बहुत पसंद आईये ये तो खेर नॉर्मल सी वात है कि कोई भी अपन इपने घरों में तो बहुत ही अच्छा होगा मैं तो बनवाओंगी क्योंकि यह रेंट वाला रूम है और हमारा जो फिक्स जहां रहने का है हमारा घर वहां बिंडो बनी है पर बालकनी में मैं सूच रही हूं कि कुछ इसी टाइप के बिंडो लगवाई जाए तो बहुत ही लाइक एंड सब्सक्राइब तो बहुत हो चुका लाइक लाइक करना तो चलिए आज के लिए इतना ही अगर यह विंडो वाली स्लाइडर वाली विंडो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज प्लीज यह वीडियो देखें और शेयर करें और बताएए कि कैसा लगा तो फि और बताएब!